हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक Electronics. और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको Lm324 IC के फोर चैनल वाले सर्किट के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, जैसे कि आप ये देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने जो है इसको जीरो पीसीबी पर मैंने कंप्लीट सर्किट बना लिया है। और इसका जो सर्किट डायग्राम है दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर भी मैं आपको थोड़ा डिटेल्स के बारे में बता दूँ तो दोस्तों, यहाँ पे जो Lm324 का ये आईसी है, इसमें टोटल जो है चौदह पिन होता है। और दोस्तों, इसका जो सर्किट है दोस्तों बहुत ही सिंपल है। अगर आप यहाँ पे एक दो पिन का जो सर्किट समझ लेते हो तो आप सभी पिन को आसानी से कनेक्शन कर सकते हो। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक नंबर पिन और दो नंबर पिन में दोस्तों हमारा जो है यहाँ पे बाईस के का रेजिस्टेंस लगा है। ठीक उसी प्रकार से छः नंबर पिन और सात नंबर पिन में भी हमारा बाईस के का रेजिस्टेंस लगा हुआ है। ठीक उसी प्रकार से आठ और नौ में भी लगा हुआ है और यहाँ पे तेरह और चौदह में भी उसी प्रकार से लगा हुआ है। ठीक है, और दो नंबर पिन से हमारा टेन के का एक रेजिस्टेंस है जो कि ग्राउंड में जाता है। उसी प्रकार से छः नंबर पिन से जो हमारा एक टेन के का रेजिस्टेंस ग्राउंड में जाता है। और ठीक उसी प्रकार से यहाँ पे भी नौ नंबर पिन और तेरह नंबर पिन से हमारा टेन के प्लस टेन के का यहाँ पे ग्राउंड में जाता है। ठीक है, ये सर्किट जो दोस्तों आप इस साइड देख रहे हैं या इस साइड देख रहे हैं, दोनों आपको सेम सर्किट मिलेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। दोनों साइड जो है दोस्तों आपको सेम सर्किट होता है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्या है कि तीन नंबर पिन और पाँच नंबर पिन, इसको मैंने एक साथ शॉर्ट किया है। ये ऑडियो इनपुट का होता है। ठीक है, तीन पाँच बारह और दस। ठीक है, तो यहाँ पे दस और बारह को भी मैंने यहाँ पे एक साथ शॉर्ट किया है और यहाँ पे चार और पाँच को भी। तो अगर हम इसमें लेफ्ट राइट जो इनपुट होता है, किसी भी ऑडियो मॉड्यूल में दो चैनल होते हैं, लेफ्ट और राइट, लेकिन अगर आप इसमें लेफ्ट और राइट इनपुट देते हैं तो ये आपका फोर चैनल आउटपुट करेगा। और दोस्तों ये सर्किट मैंने स्पेशल जो है टी डी ए तिहत्तर अट्ठासी के लिए मैंने यहाँ पे बनाया है, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं इस एम्पलीफायर में फोर चैनल इनपुट होता है, उसके लिए मैंने यहाँ पे ये सर्किट बनाया है जो कि उसके लिए काफ़ी अच्छा होगा। ठीक है, और चाहे तो आप इस सर्किट से चार एम्पलीफायर भी चला सकते हो। अगर दोस्तों यहाँ पे ऑडियो इनपुट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तीन और पाँच नंबर पिन के बीच में एक सौ के का रेजिस्टेंस लगाया है जो कि मैंने ग्राउंड कर दिया है। और उसी प्रकार से इधर भी सौ के का रेजिस्टेंस को ग्राउंड मैंने कर दिया है। इससे क्या होगा दोस्तों कि अगर आपका सर्किट में वॉल्यूम भी नहीं लगा है तो हमिंग जो है आपका ग्राउंड हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ऑडियो इनपुट में हम दो सौ चौबीस वैल्यू का जो है हम पीएफ लगाएंगे, जो कि इसमें हम ऑडियो इनपुट देंगे। ठीक है, ठीक उसी प्रकार से इधर भी जो है हम दो सौ चौबीस वैल्यू का यहाँ पे पीएफ लगाएंगे और दस और बारह को एक साथ शॉर्ट करके इसमें ऑडियो इनपुट देंगे। तो तीन पाँच और दस बारह में जब हम लेफ्ट राइट इनपुट देंगे तो वो हमारा एक नंबर पिन, सात नंबर पिन, आठ नंबर पिन और चौदह नंबर पिन, सभी पिन से हमारा जो है आउटपुट करेगा। तो आउटपुट के पिन पे हमारा वन के का रेजिस्टेंस लगेगा, जो कि चारों आउटपुट पे लगेगा। तो यहाँ पे एक आउटपुट यहाँ हो जाता है, दो यहाँ, तीन और चार, तो ये फोर चैनल आउटपुट हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है मैंने इसको जो है ये कनेक्टर जो लगाया है, तो यहाँ पे ये फोर कनेक्टर है, तो ये फोर चैनल आउटपुट यहाँ से करता है। और देख सकते हैं यहाँ पे जो मैंने पीएफ लगाया है 224 वैल्यू का मैंने यहाँ पे दो पीएफ लगाया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इस प्रकार से इसका सर्किट डायग्राम है। थोड़ा इसका हम वोल्टेज की अगर बात करें कि इसमें सप्लाई किस प्रकार से देना है, तो चार नंबर पिन और ग्यारह नंबर पिन, तो चार नंबर पिन हमारा पॉजिटिव होता है और ये हमारा ग्यारह नंबर पिन निगेटिव होता है। तो आप इसमें दोस्तों जो है सिंगल सप्लाई से भी ऑपरेट कर सकते हो और डुअल सप्लाई पे भी ऑपरेट कर सकते हो। तो सिंगल सप्लाई पे दोस्तों आप तीन वोल्ट से लेके बत्तीस वोल्ट तक आप इसमें दे सकते हो और डुअल सप्लाई में दोस्तों डेढ़ वोल्ट से लेके पंद्रह वोल्ट माइनस प्लस का दे सकते हो। ये डुअल सप्लाई का है और ये सिंगल सप्लाई का है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों मैंने सर्किट जो बनाया है ये डुअल सप्लाई का भी मैंने बना दिया है। अगर मान के चलिए कि आप, आप इसको सिंगल सप्लाई से चला रहे हो जैसे कि बारह वोल्ट पे, तो आपको क्या करना है कि चार नंबर पिन पे आपको प्लस देना है बारह वोल्ट और ग्यारह नंबर पिन पे दोस्तों हमारा जो है माइनस देना है, जो कि जीरो और बारह हो जाएगा। और यहाँ पे कैपेसिटर लगा है तो उसके थ्रू यहाँ पे ग्राउंड बन जाएगा और इसको ग्राउंड मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप डुअल सप्लाई भी यूज करते हो जैसे कि बारह जीरो बारह नाइन जीरो नाइन, ठीक है, तो आप सिंपली यहाँ पे प्योर डीसी देना है, इसमें कोई ब्रिज रेक्टिफायर बना नहीं है, तो आपको यहाँ पे प्लस बारह माइनस बारह और यहाँ पे ग्राउंड कर देना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे कैपेसिटर मैंने लगाया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों दोनों ऑप्शन आप यूज कर सकते हो क्योंकि ये दोनों सप्लाई से चल जाता है, सिंगल सप्लाई से भी और डुअल सप्लाई से भी, ठीक है। अगर एम्पियर की बात करें दोस्तों तो आप एक एम्पियर से लेके हाफ एम्पियर तक के बीच में दे सकते हो, इसमें कोई खास उतना एम्पियर की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो मैंने सर्किट बनाया है ये पूरा कंप्लीट है। तो चलिए थोड़ा हम इसको चेक करके दिखाते हैं। इसको जो है अब हम तिहत्तर अट्ठासी एम्पलीफायर के साथ नहीं कनेक्शन करने वाले हैं। इसको अभी मैं चेक करके दूसरे एम्पलीफायर के साथ चेक करके दिखाता हूँ कि ये हमारा किस प्रकार से काम करता है। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम आपको टी डी ए तिहत्तर अट्ठासी के एम्पलीफायर के साथ इसका कनेक्शन डालूंगा कि इसको टी डी ए तिहत्तर अट्ठासी एम्पलीफायर के साथ किस प्रकार से कनेक्शन किया जाता है। तो दोस्तों फाइनली मैंने यहाँ पे इस सर्किट को मैंने एक एम्पलीफायर के साथ कनेक्शन किया है ताकि फोर चैनल को एक ही करके मैं आपको चेक करके दिखा सकूँ। तो मैं इस सर्किट के साथ यहाँ पे ऑडियो पैनल को भी कनेक्ट कर रखा है और साथ ही यहाँ पे जो इस एम्पलीफायर का जो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा ऑडियो इनपुट का जो ये पिन है उसको मैंने खाली छोड़ रखा है। तो चलिए मैं यहाँ पे जो है आपको इसको चेक करके दिखाता हूँ। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था इसका जो है एक नंबर पिन और सात नंबर पिन और यहाँ पे आठ नंबर पिन और चौदह नंबर पिन, ये हमारा आउटपुट का ये है। तो यहाँ पे मैंने चार पिन मैंने यहाँ पे निकाला हुआ है, तो इसको जो मैं यहाँ पे लगाऊंगा तो यहाँ पे चारों से हमारा आउटपुट मिलेगा। ठीक है, तो ये जो चार पिन है दोस्तों, ये हमारा जो है इस आईसी के एक नंबर पिन, सात नंबर पिन, आठ और चौदह पिन से हमारा आउटपुट आता है। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, ये वाला हमारा आउटपुट है, यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है। तो दोस्तों ये जो सर्किट है बहुत ही अच्छा से काम करता है और इसमें कोई अलग से नॉइस और नई हमिंग आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको टी डी ए तिहत्तर अट्ठासी एम्पलीफायर के साथ इसको कनेक्शन करके दिखाऊंगा कि इसमें इसको किस प्रकार से कनेक्शन करना है। और दोस्तों ये सर्किट जो है दोस्तों बहुत अच्छा काम कर रहा है, इसमें कोई हमिंग और कोई नॉइस नहीं है। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।